क्या आपने कभी सोचा है कि धंतेरस पर चादी, सोना या बरतन खरीदने से सच्मुझ आपके जीवन में सम्रद्धी आ सकती है? क्या सिर्फ पूजा करने से आपके घर में लक्षमी इस्थाई रूप से निवास करने लगेंगी? आज इस वीडियो में हम जानेंगे धंतेरस की पौराडिक कथा, सही पूजा विधी और किन वस्तूं को खरीदना आपके लिए सच में लापकारी हो सकता है? अगर आप इस वीडियो में बताएगे तरीकों और पूजा विधी को फालन करते हुए वस्तूं को खरीदेंगे और परंपराओं को निभाएंगे तो आपके जीवन में खुशाली आने से कोई रोक नहीं सकता? नमस्कार यूपी नाओं में आपका दिल से स्वागत है अरूर का अभिवादन सुईकार करें आज की हमारी सनातनी आत्रा धंदेरस से सम्बन रखती है तो चलिए इस महत्पूर्ण जानकारी को ध्यान से समझते हैं क्योंकि हर छोटी से छोटी बात आपकी आने वाली सुख में बना सकती है पहले तो आईये समझते हैं कि धंदेरस की प्रिस्ट भूमी क्या है क्या आप चांते हैं या पर्व सिर्फ संपत्ति के लिए नहीं बलकि जीवन दक्षक तत्नों से भी जुड़ा है धंदेरस के पर्व की सुरवात एक कथा से होती है जो आपके मन को अंदर तक जग जोड़ देगी कता के मुताबिक बहुत समय पूर हुए राजा हेम की संतान का विवाह जिस दिन हुआ जोतिसियों ने बताया कि विवाह के चोथे दिन उनके बच्चे की मृत्यू सापके काटने से हो जाएगी यह सुनकर राजा हेम और उनकी पत्नी के मन म भै और निराशा चा गई सौभाविक है मा और बाप को जब यह पता चलेगा कि उनका पुत्र नहीं रहेगा तो भै और निराशा आएगी ही उनके मन में अपने पुत्र को खोने का डर था लेकिन माता लक्षमी की कृपा राजा हेम पर थी इसलिए चोथे दिन जब सर्प उनके पुत्र के पास पहुंचा तो उसे चकाचाउंद कर देने वाली रोश्णी ने मोहित कर लिया और वो बिना किसी को नुकसान पहुंचाए वापस चला गया तो देखा आपने अगर आपको लगता है सोने और चान्दी की चमक सिर्फ दिखाने के लिए है निवेश के लिए है तो एक बार इन चीजों को खरीदते समय राजाहेम की इस कथा को जरूर दियान कर लिजेगा आपको एक और वजह मिल जाएगी धंतेरस पर सोना और चान्दी खरीदने का अब जब आपने कथा समझ ली तो अगला सवाल उठता है कि इस धंतेरस पर पूजा कैसे कर ने चाहिए ताकि माता लक्ष्मी आपके घर में इस्थाई रूप से निवास करती रहें धंतेरस की पूजा विधी का पालन करने के लिए साम के समय सुर्याज के बार घर के दरवाजे पर धीपक जलाना अत्यंत सुब माना जाता है सबसे पहले भगवान धर्वंत्री का इस्मरण करें और उनके चित्र के सामने दीप जलाएं यहाँ आपके स्वास्त और आपके जीवन में सांती लाने में मदद करेगा मा लक्ष्मी और भगवान कुबेर का पूजन करके उनके सामने सुद्ध चावल, फूल और मिठाई अर्पित करें आपने देखा कि हमने बताया कि लक्ष्मी और कुबेर की पूजा एक साथ करें और शास्त्री रूप से ये दोनों भगवान आपस में जुड़े नहीं हैं इसलिए आपके मन में सवाल हो सकता है कि माता लक्ष्मी और कुबेर दियुता को एक साथ क्यों पूजना चाहिए दरसल ये दोनों देवी दियुता धन और वैभय के प्रतीक माने जाते हैं और इस दिन की पूजा आपके जीवन में इस्थाई सुक्सम्रधी का मार्ग खोल देती है अंत में घर के हर कोने में एक छोटा सा दीपक रखें ताकि लक्ष्मी जी आपके घर में प्रवेश कर सकें अब जब आपकी पूजा खत्म हो गई है आपने सही तरीके से पूजा को संपन कर लिया है तो आपके मन में सवाल होगा कि आखिर बरतन या धातु की वस्तुएं खरीदने से माता लक्पी क्यों प्रसंद होती है चलिए अगले हिस्से में इसका भी रहस्य खोलते हैं आपके घर में बरकत बनी रहे धन तेरस पर सोना चादी बरतन और यहां तक की वरतमान समय में इलेक्ट्रोनिक आइटम भी खरीदने की परंपरा है पर क्या आप जानते हैं इन चीजों को खरीदने की पीछे जो परंपरा चली है उसको बनाने वाले रिश्यों के मन में क्या सोच रही होगी एक एक कर करके समजते हैं सोना और चादी इन धात्वों को घर में लाने से सम्रुधि और उन्नत की संकेत मिलते हैं खासकर सोना स्वभागे का प्रतीक मना जाता है और चांदी ठंडक और धैरे का बरतन खरिजने से घर में भोजन की कभी कमी नहीं रहती यह परिवार की खुशाली का प्रतीक है इलेक्ट्रोनिक आइटम वर्तमान में इलेक्ट्रोनिक्स आइटम भी लक्ष्मी जी का रूप आने जाते हैं क्योंकि इससे आपके कारिच्छेतर में व्रद्धी होती है तो अगर आपकी घर की देवी बहुत दिनों से आपसे कोकिंग रेंज खरीदने की बात कह रही हैं तो आप धन्तेरस पर उसे खरीज सकते हैं क्योंकि यह एक धार्मिक निवेज तो है ही साथ ही लक्ष्मी जी का भी एक रूप है इस दिन की गई इन वस्तों की खरीदारी हमारे जीवन में इस्थाई तुलाती है मानेता है अगर इन वस्तों को सही भावना और स्रद्धा से खरीदा जाए तो आप का पुरा वर्ष आर्थिक रूप से सम्रद्ध रहेगा अब जब आप धंतेरस की कथा पूजन की सही विधी और खरीदारी के लावों को जान चुके हैं तो आने वाले स्पर्व को पूरी स्रद्धा के साथ मनाईएगा ताकि लक्ष्मी माता का आश्रवात आपके जीवन को नई उचाईयों पर पहुंचा सके अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो अगला वीडियो जरूर देखिएगा जिसमें हम बताएंगे दिवाली पर सही तरीके से लक्ष्मी पूजन का महत्व और रहस्य इस सीजन को और भी खास बनाईए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि हर पावन पर्व पर आपको सही मालग दर्शन मिलता रहे इस वीडियो के प्रायोजक है पोस्टर वा मैप होम किसी भी प्रकार के धार्मिक पोस्टर मैप हैंडमेट हर्बल सोप वा सुगंदित डिजाइनर मुम्बत्ती खरीदने के लिए दिये गये वाट्सप और धिवाली की धेरों सुपकाम नाएं May you be blessed with abundance and joy this festive session अरुन का सादर अभीबादन पुना सुइकार करें